तो दोस्तों आपने कोई भी अप्लिकेशन पे टूइस्टेप उथेंटिकेशन लगाया है और अगर उसका कोड उसकी की आप भूल चुके हैं लॉस्ट कोड कर दिया है अब उसका कोड को भूल चुके हैं तो दोस्ता आज वीडियो में कैसा तरीका बताऊंगा कि कैसे आप टूइस्टेप उथेंटिकेशन को गूगल ऑथेंटिकेटर का जो की है वापिस से उसको लॉगिन कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आप भी गूगल ऑथेंटिकेटर या कोई भी अप्लिकेशन में तूइस्टेप उथेंटिकेशन लगा कि उसका कोड भूल चुके हैं तो आ अगर आप उसका code भूल चुके हैं तो वीडियो में लाज तक बने रहीएगा मैं वीडियो में बताऊँगा कि गूगल पर अपना तू इस्टेप ऑथेंटिकेशन कैसे लगा सकते अपना authenticator code अगर आप भूल चुके हैं तो इसको recover कैसे कर सकते हैं तो सारा कुछ मैं बताऊंगा तो आपको सबसे पहले क्या करना है आपको अपने फोर में खूरोम अप्लिकेशन ओपिन कर लेना है वहाँ पर त्रीडॉट पर क्लिक करके यहाँ पर desktop site यहाँ पर open कर ली जाएगा chrome पर ठीक है फिर उसके बाद दोस्तों यहाँ पर गलती से मेरा यहाँ पर टैप हो गया है मैं बैक कर लेता हूं फिर उसके बाद दोस्ति यहाँ पर एक option उपर में दिख रहा है google account sign in दिख रहा है यह option sign in इस पर क्लिक कर देना है इस पर क्लि इनफो है data and security है और यहाँ पर बस security option दिखेगा आपको security option पर क्लिक कर देना है security option पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिएगा आप यहाँ पर two step authentication लगा सकते हैं यहाँ पर आपको क्या करना सारा कुछ मैं बता देता हूं देखिए अपना recovery phone number डाल देना है recovery phone number दिख रहा recovery email recovery email आपको डालना दोनों चीज़ डाल देना है फिर उसके बाद दोस्तों आपका two step authentication आपका लग जाएगा ठीक है क्योंकि दोनों मैं डालूँगा तो वेडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी तो इसलिए आप मैं सीधा short ने बता रहा हूं कि आपको recovery phone number और email डालने के बा दोस्तों जो जो code आएगा यहाँ पर authenticate पर code आएगा तो यहाँ पर Google अथाटिकेटर आपको play store से login कर लेना दोस्तों Google authenticator आपको play store से download कर लेना है Google authenticator जैसे आप download किजेगा वहाँ से code को स्कैन कर सकते हैं और वो छे अंकों का कोड आप निकाल सकते हैं ठीक है तो Google Authenticator यहां सच कर लिजेगा प्ले स्टोर पे ठीक है Google Authenticator यहां पर मैं सच कर लेता हूं Google Authenticator तो आपको बस महां पर पोन नंबर रिकावरी फोन नंबर और इमेल डाल देनाा है फिर उसके बार हैंपल यहां पर सरच करना है Google Authenticator उसको ओपिन कर लेना है ऐसे बाद एढड़ कोड पर क्लिक करके यहां पे scan qr code यहां पर आपको एक code मिलेगा यहां पर authenticator का code भूल चुके हैं तो आप उसको वापिस मान लीजे कि जानना चाहते हैं अगर आपको याद नहीं authenticator code Google का तो आपको करना क्या है आपको करना क्या है दोस्तों आपको अपने phone के setting में चले आना है phone के setting में जाने के बाद यहां पर search करना है Google Google search करना है Google पर click कर देना है फिर उसके बाद वहाँ सा वेट करना होगा इस पर type कीजिएगा तो यहां पर option देख रहा है एरो पर click कर देना एरो पर click करके यहां पर manage account on this device है इस पर click कर देना है इस पर click करके अगर auto sync data यह off होगा तो इसको on कर लिजेगा इसको याद से on कर लिजेगा अगर गूगल authenticator code आप भूल चुके हैं उसको जानना चाहते हैं तो इसको आपको प्लेकेशन को इस टॉल करना है गूगल authenticator यह अप्लिकेशन को इस टॉल करने के बाद यहां पर open कर लेना ओपन करने के बाद दोस्तों आपको दोनों email id से इस application पर login कर लेना है किसी ना किसी email id पर आपका Google authenticator यहां पर मिल जाएगा अगर नहीं मिलेगा तो यहां पर देखिए कि एक option दिख रहा है सेटिंग का ठीक है सेटिंग पर क्लिक कर देना है सेटिंग पर क्लिक करके time correction for course इस पर क्लिक करके सिंक नौ पर क्लिक कर देना है सिंक नौ पर क्लिक करने के बाद यहां पर सारा कोड अगर यहां पर अपडेट होगा पहले से तो आपको शो हो जाएगा अगर फिर भी नहीं शो होगा तो यहां पर आपको help option दिख रहा है help पे click करने के बाद करने के बाद यह हं पे देखिएगा आपको यह श्यानफे लिक करने के बाद और दोस्तों आपको छुछा वेट करना है फिर उसके बार गेट कर करके यहां पर लिखना के अब कर देखिए यहां पर आपको अपना e-mail डे देकेशon coração भूल चुके हैं वो डालने के बाद यहां पर देखिए सेंड का उप्शन देख रहा सेंड पर क्लिक कर देना फिर गूगल टीम के दोवारा यह आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी थोड़ा सा आपको टाइम लगेगा 24-44 घंटा फिर उसके बाद यह प्रॉब्लम सब्सक्राइब कर लिजागा थैंक्स पर वाचिंग